आपको ये जानकारी हमें जो देनी है, इस मॉड्यूल जो jaish e mohammed का बस्ट किया है Delhi में, इसके बारे में एक हमारी छः महीने से करीब ऑपरेशन चल रहा था, जिसमें हमारे पास इंफॉर्मेशन थी कि jaish के जो मेंबर्स हैं वो Delhi और एनसीआर रीजन में टेररिस्ट स्ट्राइक करने की फिराक में हैं। इस इनपुट को डेवलप किया गया और हमारी एक टीम कॉन्स्टिट्यूट करी गई कि इसमें एक जो एक्टिव मेंबर, एक्टिव एक्यूज्ड है साजिद, उसका जो लेफ़्ट पाम है, जो हथेली है, वो एक आईडी असेंबल करते समय जल गई है। हमारी सोर्सेज लगे हुए थे डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में, मैप करके आइडेंटिफाई किया गया था इस मॉड्यूल के कितने मेंबर्स हैं। और जब ये इन्फॉर्मेशन हम लोगों को मिली तो इमीडिएटली जो हमारी 20 लोगों की टीम है जो, वो within minutes of the reporting of this information about the burning of left hand palm of the main accused Sajid, ये हमारी 20 मेंबर्स की team led by inspector Hriday Bhushan and inspector Lalit Mohan Nogi, they immediately went to the spot और वहाँ पर हम लोग डिस्क्रीटली वॉच करते रहे एक्टिविटीज़ को। वहाँ पर एक्टिविटीज़ वॉच करने के बाद सारा कुछ कंफर्मेशन होने के बाद साजिद को custody में लिया गया। इसके पास से आईडीज़ रिकवर हुई हैं जिसमें 11 बैटरी हैं, जिसमें 6 ड्राई बैटरी हैं और, और तरह की बैटरी हैं, 2 टाइमर डिवाइसेज हैं और 3 पाइप हैं और more than 250 grams of very fine quality explosive powder detect हुआ, जिसको फॉरेंसिक एग्जामिनेशन के लिए भेजा जा चुका है। आपको ये बता दिया जाए कि जब कल इन्फॉर्मेशन मिली हमें करीब इवनिंग आवर्स में, तो इमीडिएटली हम लोगों ने unlawful activities prevention act section 1820 read with section 120 B IPC case दर्ज किया गया और उसके बाद हमारी टीम निकल, सारी निकली। इसमें जितने लोगों को राउंड अप किया गया उसमें से अब 3 की गिरफ्तारी हो चुकी है। गिरफ्तार होने वाले जो व्यक्ति उनका एक तो साजिद है जिसका हाथ जल गया था और जहां उसके मकान से आईडी रिकवर हुई। दूसरा समीर है, समीर लोनी का रहने वाला है, उसको वहां से अरेस्ट किया गया। और साथ ही देवबंद में यूपी में रेड करी गई अलॉन्ग विद यूपी एटीएस। यूपी एटीएस के एक्टिव इंटरवेंशन के साथ शाकिर को गिरफ्तार करके आज तीनों को पेश किया जाएगा कोर्ट में। और इसके अलावा बाकी जो संदिग्ध जिनको हम लोगों ने डिटेन किया हुआ है उनसे पूछता, गहन पूछताछ चल रही है और आगे की कार्रवाई होएगी। आपको ये मैं बता दूं कि ये काफ़ी रेडिकलाइज यूथ थे और ये बेंट अपॉन थे कि ये कोई इंसिडेंट Delhi में या एनसीआर रीजन में बहुत टाइम से कोई इंसिडेंट नहीं हुआ है। They were planning to commit an incident in Delhi and NCR region और इनके टारगेट पे बिजी मार्केट प्लेसेस, मॉल्स वगैरह थे। और आईडीज़ में जो रिकवरी हुई है उसमें सारा कुछ मटेरियल तैयार था, बस ट्रिगरिंग मैकेनिज्म करके इसको ट्रिगर ऑफ करने का शॉर्टली इनका प्लान था।